इंपॉर्टेंट, अदरवाइज लिस्ट तो लंबी है जिन रिजल्ट्स पे हमको रिएक्ट भी करना है और मंडे को आने वाले होंगे, पर इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट HDFC bank. संडे को बोर्ड मीट है, बोर्ड मीट, बोर्ड को रिजल्ट प्रेजेंट होगा मंडे को, और मंडे दरअसल दिन के दौरान वो नंबर्स रिलीज होंगे। सुमित, क्या एक्सपेक्ट करें? इन्होंने जो क्वार्टरली अपडेट दिया था उससे तो बाजार बड़ा खुश हुआ था।
हाँ, अब कैच क्या है, ये पहली बार नंबर आ रहा है HDFC bank और HDFC limited के मर्जर के बाद, तो स्ट्रीट में सारे एनालिस्ट फ्रेटर्निटी इसलिए थोड़ी कंफ्यूज है कि किस साइड आ सकता है। हाँ। तो एक चीज जो सर्टेन है कि ये सरप्राइज करेगा ईदर वेज, तो इसलिए आप तैयार रहिएगा, चाहे नेगेटिवली हो या पॉजिटिवली हो, एक बड़ा सरप्राइज HDFC bank के अंदर आ सकता है। तो थोड़ा इस हिसाब से आप कॉल लीजिएगा, चाहे स्ट्रीट कितनी भी बेहतर इसको इवेल्युएट कर ले, लेकिन फिर भी सिचुएशन कहीं ना कहीं पलट सकती है। ये पोल आपके स्क्रीन पर है। एनआईआई करीब अट्ठाईस हज़ार एक सौ सत्तासी करोड़, दस परसेंट के आसपास की बढ़त का अनुमान। मुनाफा चौदह हजार छह सौ सत्रह करोड़, करीब करीब तीन परसेंट टूटने का अनुमान इस क्वार्टर में लगाया जा रहा है। बहुत सारी चीजें हमें पहले से ही पता है, क्यू टू के अपडेट वो ऑलरेडी दे चुके हैं, लेकिन एक ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए का नंबर करीब करीब जीरो पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास का नेट एनपीए और zero point one seven percent, one point one seven percent के आसपास का एक ग्रॉस एनपीए का नंबर आपको दिखाई पड़ेगा। जो चीजें पहले से पता है उसमें डिपॉजिट्स ढाई परसेंट गिरे हैं, करीब five point three percent Q on Q basis पे गिरे हैं और ढाई परसेंट वाई वाई बेसिस पे गिरे हैं इस क्वार्टर के नंबर्स में। एडवांसेस करीब ग्यारह परसेंट बढ़े हैं क्यू वाई वाई बेसिस पर और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे करीब साढ़े चार परसेंट के आसपास बढ़े हैं। और जो इसके अलावा कंपनी के जो मर्ज नंबर हैं उसमें डिपॉजिट्स के अंदर एक अच्छी ग्रोथ तो देखने को मिली ही है। साथ ही साथ उन्होंने कहा था कि ई HDFC limited के जो नॉन इंडिविजुअल लोन्स हैं वो दस हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए के आसपास हैं, वो कि बीस परसेंट टूटे हैं, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे बढ़े हैं। तो Q on Q number better side पे थे मर्ज एंटिटी के भी इन टोटल, आप ये समझ लीजिए। और तो बेहतर साइड पर सिचुएशन है, बट एनआईएम्स की सिचुएशन थोड़ी क्रूशियल रहेगी क्योंकि जो नई पॉलिसी आई है उसके तहत थोड़ा बहुत इंपैक्ट एनआईएम्स के ऊपर आता दिखाई पड़ेगा। लेकिन अगेन लास्टली एक चीज ही है जिस पे आप नजर रखिए कि पहले क्वार्टर के नंबर हैं तो बहुत सारी सिचुएशन शायद क्लियर ना हो, वो विद टाइम एनालिस्ट कॉल और बाकी रिपोर्ट्स उसके अकॉर्डिंग आपको क्लियर होते हुए दिखाई पड़ेगी। लेकिन HDFC bank का ट्रेड थोड़ा रिस्की या थोड़ा you know tricky होगा, उस हिसाब से ट्रेड लीजिएगा।
बहुत ट्रिकी होगा। जो क्वार्टरली अपडेट आए थे वो ऊपर की तस्वीर थी, चैलेंजेस नीचे के, वो एनपीएज, वो प्रोवाइड फॉर कितना करना, वो सब समझ में आएगा जब क्वार्टर के नंबर्स मंडे को आएंगे। और नंबर्स से पहले अग्रवाल सर, चाहे वो एजीएम हो या फिर उसके बाद मैनेजमेंट की अपफ्रंट कमेंट्री आने की, वो हम सबको एनालिस्ट से जब मिले था HDFC bank का मैनेजमेंट, तब वो सब ब्रेसअप कर रहे थे आने वाले शॉकर के लिए। तो ऐसे में क्यू, क्यू टू के जब नंबर्स मंडे को आएंगे तो ये सरप्राइज किस तरफ टिल्ट करेगा, आपका क्या मानना है?
देखिए, मेरे ख्याल से तो पॉजिटिव सरप्राइज आएगा, क्योंकि जो शॉकर की बात आप कर रहे हो ना, वो मैनेजमेंट एनालिस्ट मीट जो हुई थी उसके बाद हमने देखा था स्टॉक को अच्छा खासा टूटते हुए। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जो मर्ज एंटिटी है ये इतनी बड़ी एंटिटी हो जाएगी जिसमें एक अच्छा खासा मुनाफा, एक अच्छा बड़ी लोन बुक उभर कर सामने आएगी। तो HDFC bank ऐसा स्टॉक है जिसे कोई इन्वेस्टमेंट के तौर पर अगर लेता है तो पंद्रह दिन, एक महीना, तीन महीना की होराइजन ना देखें, कम से कम दो साल डेढ़ साल का नजरिया रखें तो मुझे आश्चर्य नहीं होगा कि मौजूदा स्तर से बहुत अच्छे रिटर्न दे ये स्टॉक। तो अगर कोई नेगेटिव सरप्राइज आता है, एनआईएम्स वगैरह में कोई गिरावट आती है या एनपीए की हालत में, माने जैसे एचडीएफसी के साथ मर्जर हुआ है तो कोई बड़ा राइट ऑफ वगैरह प्रोविजनिंग आती है और कोई गिरावट आती है, तो मैं समझता हूँ वो एक खरीदारी का ही मौका रहेगा। आप थोड़ा सा अपना नजरिया बड़ा रखें और स्टॉक में बिल्कुल गिरावट पर खरीदारी की सलाह।